आज हम management of financial services का part 1 पढ़ेंगे आज हम इसमें discuss करेंगे management of financial services क्या होती है इसकी क्या विशेश्टाएं है यनकी विशेश्टाओं का बंडन करेंगे फिर इसके scope यनकी शेक्र का बंडन करेंगे Let's start Meaning of Financial Services Efficiency of Emerging Financial Systems largely depends upon the quality and the variety of financial services provided by the financial intermediaries देकि किसी भी financial system की कारे को शलता है इस बात पर निवर करते ही है कि वहांके जो financial intermediaries है वो किस गुणवता या quality ये किन तरहें कि किन वराइटी की financial services प्रवाइड कर रहे है The term financial services can be defined as activities, benefits and satisfaction connected with the sale of money that offer to users and customers financial related value त्यानरे वित्य से वाओं को शर्थ को इस परकार से प्रवाशिक क्या जा सकता है कि वे क्रियां लाव तत्व संतुष्टियां जो कि मुद्रा के विक्रे से जुड़ी होती है तत्था इन्हें उप्योग करता हो तत्था उप्भोगतां को दिया जाता है वित्य मुल्यों से संब्देद होती है इनका इनका अल्टीमेटली फानेंस से लेटीड होता है और अल्टीमेटली जो कंजूमर है उसको बेनिफिट पहचाना होता है दफानेशल सर्विस ओगनाजेशन रेंडर सर्सेस टो इंडेस्ट्रियल एंटर्प्राइज़स अन अल्टीमेट कंजूमर मार्केट्स जो फानेशल सर्विस ओगनाजेशन है तो दोनों को सेवाई परदान करते हैं इंडेस्ट्रियल एंटर्प्राइज़स को भी इनकी बड़े-बड़े जो उद्यों गराना है बड़े-बड़े कंपनियाज है जैसे रिलाइंस, टाटा, दिलाश इंस्टिशिटिशिटिशिटिशिटिशिशिज़न रिलाइभ तक द ADAMißt भी ख Seal॥बे-ड़े, बड़े मरान studio मारे, है इंडेस्टिशिशिख अभी ही करेक्ट्रिक्ष और पानेशल सर्विसेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग जो financial services customer को provide कर रहे हैं, वो customers को valuable भी है या नहीं है, customers से संतुष्ट है या नहीं है, Second, direct sale, जो financial services होती है, उसमें direct sale होता है, direct sale का मतलब इसमें जो producer है, इनकी बनाने वाला है, service को provide करने वाला है, वो direct sale करता है customer को, यानिकी इसमें intermediately, यानिकी बीच में मध्यस्त नहीं होती है, और दूसरी बात, क्योंकि services को हम store नहीं कर सकते हैं, produce करने के बाद, इसलिए इसका production और consumption दोनों साथ-साथ होता है, और क्योंकि इसका मकसद जो होता है, वो customer को satisfy करना होता है, इसलिए services इस तरीके से त्यार की जाती हैं, कि जिससे customer जदज-जदज़ा satisfy है, तीसरा, heterogeneity, विवित्ता, क्योंकि जो financial services हैं, वो एक wide variety है, हर एक customer को हम same financial service provide नहीं करते हैं, अब just like आप bank में जाते हैं, तो bank में कही तरह की financial services का package हमार को मिलता है, just like वहाँ पर हमें insurance के भी product मिलते हैं, insurance की services मिलती हैं, banking की services मिलती हैं, mutual fund की services मिलती हैं, हर एक व्यक्ति की जो needs होती है, वो different होती है, तो इसमें heterogeneity पाय जाती है, यानि कि हर एक customer को उसको service wide range में से उसको जो उसकी choice है, जो से उसको जदा-जदा satisfy कर पाए, उसके लिए उसको services provide करते हैं, अब जस लेकि एक example ले देते हैं, जो old age persons होते हैं, वो पैसा safe रखना चाते हैं, उसके लिए bank उनको bank FD की services provide कर रहा है, जहांप senior surgeon को interest भी थोड़ा सा normal FD से ज़्यादा देता है, उन्हें जो यंग्स्टर हैं, वो risk लेना पसंद करते हैं, उन्हें bank mutual fund की services provide कर रहा है, तो यह जो financial services उसमें काफी heterogeneity पाए जाते हैं, नंबर फॉर्ट, the fluctuation in demand, जो financial services इनकी demand में भी काफी fluctuation पाए जाता है, क्योंकि economic activities में change आने पर इनकी demand में भी change आता है, और for example, हम ले सकते हैं, just like in the month of March, जैसे March आता है, तो ज़्यादतर जो अमरे देश में लोग हैं, वो अपने tax saving के बारे में सोचना लग जाते हैं, इस time क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा जो लोग हैं, वो या तो tax saving FD खरीते हैं, या अपना पैसा insurance में लगाते हैं, जिस्टे कि वो tax deductions में अपना पैसा दिखा सकते हैं, under the ATC, तो वरस्पद पूरे साल के तुलना में, मार्च मीने में जो है insurance products की demand अचानक और your tax saving FD उसकी demand अचानक बढ़ जाती है, अब एक example और भी ले सकते हैं, Just like at present COVID-19, यहनकी coronavirus चल रहा है, तो इन दिनों जो public है, जो people से हैं, वो अपने health के प्रती ज्यादा precocious हो चुके हैं, इसलिए इन दिनों, जो health insurance की demand है, वो एक तम suddenly बढ़ गई है, तो यहनकी environment chain होने कर, इनकी demand में भी बहुत fluctuation होता है, फिर्फ, प्रटक्ट जाद consumer's interest, हाँ, प्रटक्ट consumer interest बहुत important है, वो बोगता के जो health को safe करना सबसे जड़ा importance part होता है, financial services का, क्योंकि जो financial services का base है, वो customer है, अगर customer का जो interest है, वही safe नहीं रहेगा, तो नचे बत है, financial institution के लिए survive करना, बिलकुल भी possible नहीं है, for example, आज के time में कोई भी person है, वो insurance product buy करने से पहले क्या देखता है, especially अगर वो term insurance ले रहा है, तो क्या देखता है, को यह देखता है कि किस company का जो claim है, claim करने का जो ratio है, वो सबसे ज़्यादा है, यानि कि वो company कितना easily claim settle कर देती है after the death, तो natural बात है कि एक company जो है, जो जितना ज़्यादा consumer के विए interest को protect करती है, उसकी value उतनी ही ज़्यादा आती है customer के में, six, labor intensive, labor intensive जो मतलब है, जो financial services है, हाला कि इसमें technology बढ़ने के साथ, technology का भी बहुत ज़्यादा प्रयोग होने लगा है, लेकि फिर भी यह labor intensive, labor intensive यहाँ पर labor का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा होती है, और labor की ज़्यादा requirement की वज़े से जो इसकी cost है, वो competitively ज़्यादा होती है financial services की, अब क्योंकि labor cost ज़्यादा होती है, इसी वज़े से जो financial services के product है, उनकी cost भी बढ़ जाती है, हाला कि financial institutions हैं, वो modern technology का प्रयोग करने लगे हैं, just like आपने देखा होगा, banks ज़्यादा से ज़्यादा ATM खोल रहे हैं, ताकि लोग बैंकों में पैसे निकलवाने ना आए, उस ATM का प्रयोग कर पाएं, net banking, mobile banking, mobile app, हो सारी तर्स करिके अपनाया जा रहे हैं, जिससे कि कम से कम जो burden है, वो bank staff पे लगाया जाए, और लोग जो हैं, इस technology का प्रयोग कर पा पूरे देश में फैलाना होता है, उसका reason यह है कि कि जो customer है, पूरे area में फैले होते हैं, पूरे country में फैले होते हैं, उनको जदा से जदा अपनी services को देना, उनको अपनी तरफ attack करना, क्योंकि जदा से जदा उनको services easily मिल जाएगी, तभी वो हमारे services को use करेंगी, तो इसलि payment pay करने के लिए अपनी शहर से बाहत जाना है, वो उसी company का insurance product buy करना चाहेगा, जिसका office है, वो उसकी शहर में easily मिल जाए, नमर एक, lack of special identity, यह बहुत main बात है, कि जो financial services provider है, उनके लिए अपनी special identity बनाना बहुत मुश्टर है, इसका reason यह है कि लगबग जितने भी financial institutions हैं, वो similar type की financial services provide करते हैं, आप किसी भी bank में चले जाओ, वहाँ पर आपको saving account, current account, fixed deposit account, recurring deposit account, loan की सुईदा, लबच सब जगा मिल जाएगे, तो इसलिए क्योंकि कोई भी financial institution है, वो कोई financial service नहीं provide करता है, बलकि package provide करता है, तो इसलिए किसी भी financial institution के लिए special identity create करना बहुत मुश्किल ह लेकिन फिर भी बहुत सारी जो financial institutions हैं, वो अतनी identity को बनाने में सफल हो पा है, in the mind of customer, किस तरीके से, by providing the quality of service, by providing quick response, जो customer को quick response देते हैं, वो quality service देते हैं, उनको बहुत अच्छे तरीके से deal करते हैं, और उनकी जो complaints वगारा को तुरन्त, sort out करते हैं, तो 9th अतने, 9th information place, तो financial services है, उसमें information का बहुत main role है, क्योंकि पूरा financial sector जो है, वो information पर depend, तो जो financial services provider है, वो information का कही तरीके से use करता है, वो information को create करता है, उसको दूसरों को provide करता है, और उसका swim भी use करता है, तो information को proper way में analyze करने से, कोई भी financial institution अपनी services की quality को improve कर सकता है, वो जान सकता है कि हमारा customer किस तरह की services को use कर रहा है, वो pin products को ज़्यादा like कर रहा है, वो अपना पैसा किस तरीके से खच करता है, तो इन data को analyze करके, हम अपने customer को ज़्यादा से ज़्यादा satisfaction provide कर सकते हैं, 10th आता required quality labor, हमने 6th में पढ़ा था labor intensive, यानि कि हमें बहुत ज़्यादा labor के जुड़त होती है, 10th में हम discuss करें that is required quality labor, ना कि वर हमें labor की ज़्याद होती है, वो labor quality, quality से मतलब यह है, कि हमें ऐसे labor की जुड़त होती है, जो काफी trained हो, as experience order हो, तो ऐसे काफी years के जो trained और experience labor को अपनी तरफ attract करना पड़ता है, और ना के वर हमें quality labor की जुड़त हमें high level पर पड़ती है, बलकि एक simple से simple task करने से लेकर, high से high जो data analyzation का काम है, वहां तक हमें पड़ती है, इसलिए जितने भी बड़े बड़े financial institution है, उनका जो base है, उनकी quality labor है, इसलिए वो कोशिश करते हैं कि इस quality labor को अपने हाँ retain कर सके by providing monetary incentive, non-manitary incentive, तक ही वो वेवर को अपने retain कर पाए और कस्टमर को जदा से जदा अच्छी quality of service प्रवाइड कर पाए, I hope आपको financial services के characters के clear हो गई में भी, Come to the next topic, that is the scope of financial services, financial services cover a wide range of activities, they can be broadly categorized in two parts नेगे, उनको अगेन हम दो पार्स में बाढ़ते हैं, एक traditional activities, दूसरा modern activities, अगेन traditional activities या प्रंप्राग क्रिया एंजिने कहते हैं, उनको अगेन हम दो पार्स में बाढ़ सकते हैं, एक fund-based activities, दूसरा non-fund-based, और fund-based activities क्या होते हैं, fund-based activities वो होती हैं, जहां पर जो service provider है, वो कहीं न कहीं हमें directly fund provide कर रहाता है, और जहां तक स्वाला non-fund-based activity है, जहां जो हमें service provider है, यानकी जो financial service देने वाला है, वो हमें पैसा नहीं दे रहा है डारकी, लेकिन हाँ, हमार को help कर रहा है बहुत सारे काम और बदले में वो ये सारी चीजे premium ही दे रहा है, उसके बदले में fee ले रहा है, इसलिए इसको non-fund-based activity या fee-based activity भी कहते हैं, इन दोनो activities यानकी जो traditional परागत कुए हैं और modern activities आदुनी कुए हैं, इन दोनों को हम discuss करेंगी, सबसे पहले traditional activities को हम discuss करते हैं, specially fund-based activities को, fund-based traditional financial services, क या specially करते हैं, यह शुरुआत से चला रहा है, जो financial services हैं, यह काफी time से करते आ रहे हैं, just like underwriting of shares and debentures, यानि कि as a underwriter का काम करते हैं, assure करते हैं, कि जो हम अपने shares and debentures issue कर रहे हैं, वो अच्छी तरह successfully place हो जाएं, अगर public उन्हें ना खरीदे तो यह underwriter उस बाकी बचेवे पर activities हमार को आसानी से foreign exchange प्रवाइब कराते हैं, ताकि हमें जो foreign trade करने हो, या import के payment करनी हो, आसानी से हो सके, equipment leasing, higher purchase, venture capital, equipment हमार को lease पर प्रवाइब कराते हैं, हमेर लिए higher purchase का work करते हैं, हम जो business new है, या risky है, उनके लिए venture capital प्रवाइब करते हैं, dealing in the secondary market activities, वो हमारे लिए secondary market मे हमें activities प्रवाइब करते हैं, हमारे secondary market में हमारे shares को subscribe करके हमें fund प्रवाइब करते हैं, participating in money market instruments like treasury bills, discounting bills and commercial paper, और वो हमारे money market instrument में भी participate करते हैं, just like जब हम अपने treasury bill issue करते हैं, तो उसमें participate करते हैं, हमारे bill को discount करके हमें fund प्रवाइब करते हैं, हमारे commercial paper को buy करके, subscribe करके, हमें fund provide करते हैं आयों आपको यह traditional services का fund based part here हो गया होगा come to the next topic अब यहां discuss करते हैं non-fund based traditional financial services जिसे P-based भी कहते हैं first the management of capital issues यहां पर वो क्या करते हैं जो हम share issue कर रहे हैं उसका management करते हैं चाहँ हम share issue कर रहे हैं डिवेंचर issue कर रहे हैं और management कप से करते हैं issue share करने से पहले से लेके और issue complete हो जाने के बात कर बी arrangement for the placement of capital and debt instruments with the investment institutions वो हमारे लिए कोशिश करते हैं प्रयास करते हैं कि हमें जो capital या हम जो share issue कर रहे हैं या debt instrument issue कर रहे हैं उसमें जो investment institutions है ज्यादा ज्यादा participate करें हमारे और पैसा लगाएं C arrangement of the funds from the financial institution जो बैंकों से या financial institution से हमें लोन की requirement है उसके जो भी इस पूर्मेंटीज वगरा पूरी करनी है उसके रहे जो financial institution से बातचीक करनी है meeting arrange करनी है वो सारा काम करते हैं D placement of the capital and debt instruments with the investment institutions ऐसी कंपनियां जिनके पास fund काफी मात्रा में पढ़ा हुआ है एक्स्ट्रा मनी पड़ी हुई है उस मनी को कही इंवेश्ट करना चाहेंगे सेव करना चाहेंगे तो उनके लिए service provide करती है कि ऐसे investment institution में की capital में या debt instrument में आपका पैसा invest करा है जहां आपका पैसा सेव भी हो और growth यह arrangement of working capital for his clients जा चुब बता हर एक business man को अपने day-to-day work operation करने के लिए working capital की जोगत होती है तो उनके लिए working capital cheapest cost में कैसे available कराई जाए इसमें help करवाते हैं assisting in the process of obtaining government clearance वो सारे work में हमें government की clearance लेनी पड़ती है हाथ जगा जगा government से clearance लेने के लिए legal formalities को पूरी करने होती है तो इन सारी formalities को पूरी करवाने में help करवाते हैं I repeat again जो services provide कर रहे हैं free of course नहीं कर रहे हैं बदले पर वो हमसे fees charge करते हैं I hope आपको non-fund based additional financial services clear हो गएंगे Come to the next Now we will discuss the last part of that that is modern activities आजकर जो है जो financial institutions हैं उन्होंने काफी अपने अंदर innovations किया है अपने अंदर काफी सुधार किया है ताकि वो नहींने work को लेकर है इसके reasons भी बहुत सारे हैं क्योंकि जो financial services provide करने वाले institutions हैं वो काफी ज्यादा बढ़ गए के वीच में competition भी काफी बढ़ गया है तो वो नहींने innovative services लेके आ रहे हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा clients को ज्यादा ज्यादा customer को अपनी और आकर्षय कर सके सबसे पहरे डिसकूस करते है नमरी रेंडरिंग दो प्रजेक्ट अडवाईजरी सर्विस राइट वाईजरी सर्विस और कहां से हमें अडवाईजरी सर्विस देते हैं जब हम प्रजेक्ट त्यार कर रहे हैं वहां से वह अमारे प्रजेक्ट को review करना शू कर देते हैं जहां हमारे प्रजेक्ट में कोई कमी या पेशी नगर आती है तो वह में assist करते हैं ताकि हम उपने प्रजेक्ट को proper way में handle कर सकें और even उस प्रजेक्ट के लिए जो में funds चा अगर कोई आज करी टाइम में नाचरी जो बिद्नेस और इक्विजिशन के जादा जादा फोकस कर रहे हैं हर बड़ी कंपनी एक दूसी कंपनी को acquire कर रही है जिसे हम consolidation भी कहते हैं तो इन consolidation के दोर में यह हमें help करती है कि कि किस तरीके से margin acquisitions को हमें करना चाहिए हमें उस company क को acquire करना चाहिए नहीं करना चाहिए उसमें हमें assist करते हैं और फिर पाइनली जब हम उस process में चलते हैं तो जितनी भी हमें legal format को पूरी करनी होती है उन legal format को प्रपर वे में smoothly करवाते हैं ताकि यह merger acquisition प्रपर वे में complete हो जाए C directing the corporate customer in a capital restriction कंपणियों को अपने time to time अपने capital को restructure करना पड़ता है specially जो loss making companies है या किसी वज़े से उनको अपनी capital को shuffle करना पड़ा है तो ना चुर्छ बते हैं यह कंपनियों को अपनी capital को restructure करने में भी help provide करते है D acts as a trustee to the debenture holders, debenture holder के interest को safe रखने के लिए उनके as a safeguard के रुप में यह trustee का काम करते हैं E recommending the suitable changes in the management structure and management style in which is in to the achieve better results Company results को और improve करने के लिए company में और जज़्यदा तरक्की करने के और ज़्यदा उनकी जो working performance है उसमें सुधार रखने के लिए वो management के structure और management के काम करने के तरीके में changes को लिए recommendations देते हैं हमें suggestions देते हैं जिससे कि हम अच्छे से अच्छे अपनी company की performance को कर सकें और company के लिए better results निकाल सकें F portfolio management of the large public sector entertainment बड़ी-बड़ी company के लिए portfolio management का काम करती है जी capital market services such as clearance services, registration, transfer, collection of income on securities etc Capital market से related है मालको कही तरह की services प्रवाइड करती है Just like clearing की services प्रवाइड करती है एक company के registrar या transfer agent के रूप में काम करती है और company के लिए collection of income यानि की company ने जहाँ investment कर रखाया है जिन shares पर dividend और interest कलेक करने में ये help करती है I hope आज आपको ये तीनों topic clear होगे होगे Financial services का meaning, उसकी characteristics और उसका scope आप इस channel को subscribe कर सकते हैं ताकि आपको आने वाली videos का notification लेजाए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे like दी कर सकते हैं आप अपने सुझाव वेब question भी comment box में देख सकते हैं आपके सुझाव बहुत important है जिने हम अगली videos में include कर सकते हैं Thank you, stay home, stay safe